हेलो दोस्तों, आज एक बड़ी खबर आ रही है। भारत और पाकिस्तान दोनों UNHRC की जो काउंसिल है उसमें एक तीखी बहस हुई है, जिसमें पाकिस्तान ने भारतीय सरकार पर एक बहुत ही बहुत सारे गंभीर आरोप लगाए हैं और उनका भारतीय सरकार ने करारा जवाब दिया है। तो देखते हैं बेसिकली उस बहस में क्या कुछ हुआ। तो उस बहस में पाकिस्तान ने भारत पर कुछ सीरियस एलिगेशंस लगाए हैं। उनमें से पहला एलिगेशन था पाकिस्तान का कि इंडिया ने जो जे एंड के की पॉलिटिकल लीडरशिप है उसे अरेस्ट करके रखा है, लेकिन इंडिया ने इसे काउंटर किया कि उसने ऐसा इसलिए किया है जिससे कि वहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मेंटेन किया जा सकते, क्योंकि आपको पता है पॉलिटिकल लीडरशिप लोगों को उकसा सकती है, इसलिए गवर्नमेंट ने एक प्रिकॉशनरी मेजर के तौर पे ये स्टेप लिया है। सेकंड, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने जो आरोप लगाया है कि ये वॉयलेशन है human rights का, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसे काउंटर किया है कि इंडिया एक वाइब्रेंट डेमोक्रेसी है विद स्ट्रॉन्ग सिविल सोसाइटी, कि हमारे यहाँ एक ऐसा सिस्टम है कि भारत के किसी भी हिस्से में जो लोग रह रहे हैं, अगर किसी के भी ह्यूमन राइट का वॉयलेशन होता है तो वहाँ की सिविल सोसाइटी उसे स्ट्रांगली अपोज करती है। प्लस इंडिया में इतने सारे इंस्टीट्यूशंस हैं जो कि उसे चैलेंज कर सकते हो आप अपने human rights को सेव करने के लिए। तो ये पाकिस्तान का आरोप कहीं तक सही नहीं है। तीसरा आरोप जो पाकिस्तान ने लगाया है कि इलीगल ऑक्यूपाई किया है इंडिया ने जे एंड के को, इसका भारत ने साफ साफ दो टूक जवाब दिया है कि ये हमारा इंटरनल मैटर है और इस पर भारत सरकार ने जो भी विश्व कम्युनिटी है, वर्ल्ड कम्युनिटी है, उसको अपने साथ लिया है, उससे ये बात राजी कराई है कि ये हमारा इंटरनल मैटर है। और अगला आरोप जो पाकिस्तान ने लगाया है कि इंडिया चाहता है कि वहाँ की, मतलब जे एंड के की जो डेमोग्राफी है, वहाँ के लोगों का जो प्रपोर्शन रह, रहता है मुस्लिम और हिंदू पॉपुलेशन का, वो चेंज हो जाए। कश्मीरी जो वहाँ रहते हैं वैली में, उसका परसेंटेज चेंज हो जाए, जिससे कि इंडिया एक एक पॉलिटिकल लेवरेज ले सके। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने इसे काउंटर किया है कि ये सब इसलिए किया गया है कि वहाँ पे जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन, आपको पता ही है कि 370 जब आर्टिकल था तो वहाँ की जो फीमेल जो शादी करती थी वहाँ से बाहर, लाइक जे एंड के से बाहर कहीं भी शादी करती थी तो उनके राइट्स ख़त्म हो जाते थे, प्रॉपर्टी राइट्स और बहुत सारे राइट्स। तो वो सबको एंड करने के लिए गवर्नमेंट ने ये सब कदम उठाए, न कि डेमोग्राफी को चेंज करने के लिए। पांचवा आरोप जो पाकिस्तान ने लगाया था कि बहुत सारी जो इंडिपेंडेंट एजेंसियां हैं वो ये दावा कर रही हैं कि वहाँ पर जेनोसाइड हो हो रहा है और हो सकता है। इंडिया ने इसे काउंटर किया है कि ये सब रूमर्स हैं विद पॉलिटिकल एजेंडा, कि ये सब रूमर्स को अपना पॉलिटिकल वेस्टेड इंटरेस्ट के लिए लोग फैला रहे हैं, ऐसा कोई घटना नहीं हुई है। प्लस जब से छः वीक हो गए हैं, जब से कुछ भी ऐसा इंसिडेंट नहीं आया है कि आर्मी या फिर हमारे जवानों ने कोई भी गोलीबारी की हो।
जो लास्ट आरोप पाकिस्तान ने लगाया था कि एनआरसी जो आसाम में चल रहा है जो प्रोसेस, उसमें एक सर्टेन कम्युनिटी को टारगेट किया जा रहा है। इसका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काउंटर किया है कि इंडिया में एनआरसी की जो प्रोसीजर चल रहा है वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोसेस है, जिसमें ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के ऑर्डर से नहीं बल्कि सुप्रीम कोर्ट जो कि इंडिपेंडेंट एक संस्था है, जो कि रेस्पेक्टेड संस्था है, उसके ऑर्डर पे हो रहा है और वो लोगों के राइट्स को दिलाने के लिए हो रहा है। इसके साथ ही मैं दोस्तों बोलूँगा कि हमारे Doubtnut के एग्जाम चैनल है उसको सब्सक्राइब करें और प्लस इस टाइप की खबरों के लिए या फिर कोई और खबर जो आप इंटरेस्टेड हैं वहाँ कमेंट में उसे इंक्लूड करें। Thank you.